नमो हिमालय। आप सबके लिए बहुत प्रार्थना है, आपके और आपके परिवार में सबके लिए बहुत प्रार्थनाएँ स्वास्थ्य के लिए और आपके काम के लिए। आज का प्रश्न है स्ट्रेस को लेके कि स्ट्रेस ना चाहते हुए भी आप ले लेते हैं, काम करना चाहते हैं, आगे भी बढ़ना चाहते हैं, पर स्ट्रेस के कारण रुक जाते हैं, क्या करना चाहिए? इस विषय पर हमने पहले भी बहुत चर्चा की है। आज फिर से कुछ नया उपाय सोचते हैं, खोजने की कोशिश करते हैं। ये बात तो पक्की है कि जब आप काम कर रहे हों और यदि स्ट्रेस में पड़ जाएं तो चाहकर भी काम अच्छा नहीं होगा, मन ही नहीं लगेगा, और जिस काम में मन नहीं लगता तो उसका जो फल है या रिजल्ट है अच्छा नहीं आएगा। आपको तो नुकसान होगा ही होगा, लेकिन जिसके लिए आप ये काम कर रहे हैं, चाहे वो अपनी कंपनी के लिए काम कर रहे हो, अपने घर के लिए काम कर रहे हो या किसी के लिए भी, उनको भी नुकसान झेलना पड़ेगा। तो दो जगह नुकसान हो रहा है क्योंकि आप उदास हैं, आप स्ट्रेस में हैं। क्या करना है हमें? अब थोड़ा आप अपने बचपन में जाओ, जब आप छोटे थे, और याद करो वो समय कि जब आप थोड़ा नाराज़ होते थे, लेकिन ये नाराज़गी ज़्यादा देर नहीं रहती थी, थोड़ी ही देर में आप ठीक हो जाते थे। कैसे? अच्छा भोजन आपको मिल जाता, मिठाई मिल जाती, बाहर खेलने को मिल जाता, या कुछ नाचने को या गाने को मिल जाता। जैसे ही आपका मनोरंजन हो जाता, आपके मनों का, मन का जिसको रेचन भी कहा जाता है, वो हो जाता है, आप स्ट्रेस से, उदासी से बाहर आ जाते हैं। अब जब हम बड़े हो गए हैं तो हम भूल जाते हैं इन सबसे शक्तिशाली, प्रभावशाली एक्टिविटीज़ को। हम भूल जाते हैं कि कुछ अच्छा खा लेने से मन बदल जाता है। हमें लगता है कि मैं स्ट्रेस में हूं तो अब सब कुछ खत्म हो गया है। ये बहुत बड़ी भूल होती है। कुछ भी नहीं रुकेगा, ये याद रखना आपने। ये समय बदलता रहता है, एक सा नहीं रहता है। कभी बारिश आ रही होती है, फिर बारिश रुक जाती है, सूरज आ जाता है, थोड़े समय बाद फिर सूरज भी चला जाता है, चंद्रमा आ जाता है, अंधेरा हो जाता है। तो इस संसार में कोई भी एक जैसा समय नहीं जीता। आप अभी स्ट्रेस में हैं, आपको लगता है कि संसार का अंत हो गया है, पर ऐसा नहीं है। ये समय बदल जाएगा, ये याद रखना है। आपको तुरंत अपने आप को बाहर लेके आना चाहिए स्ट्रेस से, जिससे आप अपना जीवन खुशी से जी सकें। तो क्या करना आपने? कोई गाना सोचो, वो गाना जो आपके मन को बहुत अच्छा लगता है, उसी को चला दो, जरा देखो उसका प्रभाव। आपका आपका मन तुरंत बदल जाएगा, नाचने लगेंगे आप और भूल जाएंगे कि आप स्ट्रेस में थे। जो आपका सबसे अच्छा भोजन है या आपका सबसे अच्छा साथी है, दो बातें उस साथी के साथ कर ली, वो भोजन कर लिया, आप तुरंत अपने आप को इस, ऐसे मकड़ी का जाला जो है इस स्ट्रेस का, इससे बाहर आते हुए पाएंगे। तो याद रखिए, यदि आप अपने मन को शक्तिशाली बनाते रहे तो आप जीवन में कभी भी स्ट्रेस से प्रभावित नहीं होंगे। आएगा ज़रूर, ये तो जीवन ही ऐसा है, ऊपर नीचे का जीवन है, आता रहेगा, गुस्सा भी आएगा, स्ट्रेस भी आएगा, डिप्रेशन भी आएगा, लेकिन यदि आपके पास कला होगी अपने मनोरंजन करने की, मन को शक्तिशाली बनाने की, मन को एंगेज करने की, तो आपका नुकसान नहीं होगा। और ऐसा ही मेरा विचार है कि आपका नुकसान ना हो, आप किसी भी तरह से अपने आप को हानि ना पहुंचाओ। स्ट्रेस आपके लिए बहुत हानिकारक है, ये याद रखिएगा। खुशी आपके जीवन को आगे बढ़ाएगी, प्रसन्नता आपके जीवन को आगे बढ़ाएगी। तो आप प्रसन्न हों, खुश हों और जीवन में आगे बढ़ते रहें, ऐसी मेरी भगवती से प्रार्थना। आज के लिए इतना ही। आपके और प्रश्नों के साथ फिर मिलना होगा। अपना ध्यान रखें। नमो हिमालय, प्रणाम।